हेलो फ्रेंड्स आज हम पटेटो वेजी ब्रेडोल बनाने जा रहे हैं उसके रहे हमें चाहिए उबलवा आलू जिसको मैंने मैश कर दिया है बारीक कटी हुई फूल गोबी मतर बारीक कटी हुई गाजर पनीर जिसको मैंने बारीक काट लिया है नमक स्वाद अनुसार जीरा पौडर लाल मिर्च पौडर गरम मसाला पौडर धनिया पौडर अमचूर पौडर बारीक कटावा धनिया और बारीक कटीवी हरी मिर्च चाट मसाला और ब्रेडोल बनाने के लिए ब्रेड अब हम इसका मसाला बनाएंगे हम एक बाउल लेंगे बाउल के अंदर हम लोग आ नोभी डालेंगे, मटर डालेंगे, गाजर, वन टीजपून हरी मिर्ची, वन टीजपूर हरा धन्या, नमक, स्वाधनुसार, धन्या पॉडर, अमचूर पॉडर, लाल मिर्च, थोड़ी सी डालेंगे, वन टीजपून हरी मिर्ची डाली होई है, हाफ टीजपून गरम मसाला पॉडर, हाफ टीजपून भुना जीरा पॉडर, थोड़ा सा चाट मसाला, इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, यह मारा मसाला मिक्स हो गया है, अब हम इसके अंदर जो मने पनी रखा था हो डालेंगे, और इसको मिक्स करतेंगे, ना किया हमारे मसाला मिक्स करते हैं हम अब रोल krij एक में ब्रेट प्सकर, कैस प्सक्थ, कि थेमांके बर्देट से करेंगे तो करेंगे एक बाल में हम पानी लेंगे , अब ब्रेट को पानी में डिप करेंगे और इसको मारकी तलो सनाने सेजिगी, यह जो मसाला है इसमे हम डालेंगे एक चमच और इसको बंद कर लेंगे चारों तरफ से इसको हम थोड़ा लंबा शेप में देंगे यह देखिए हमारा यह रेडी है इसको हम प्लेट में रख लेंगे इसी तरीके से हम सारे रोल बना लेंगे पाली निकाल लिया हमने यह हमारे रोल डेडी है अब हम इसको डी फ्राइगे हम एक पैन में ओईल गरम करेंगे यह हमारा यह हमारा ओईल गरम हो गया है अब हम इसमें रोल डालेंगे इसको पलट लेंगे और गैस को ज्यादा हाई फ्लेम पे नहीं रखना है यह हमारे रेड रोल देखिए गोल्डन हो गए है यह हमारे ब्रेडी है इसको हम निकाल लेंगे पेट में निकाल लिया है अब हम इने सर्फ करेंगे यह हमारे पटेटो वेजी ब्रेड रेडी है यह दिखने में जितने सुन्दर है खाने में उतने यमी है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज असे लाइक कीजिए सस्क्राइब कीजिए और शेयर करें थैंक यू